Hello guys, welcome to my channel. तो मैं साल की शुरुआत कर रही हूँ गाजर के हलवे के साथ, आप सभी लोगों के लिए कुछ मीठा। तो मैंने गाजर जो है वो ऑलरेडी ग्रेट करके रखे हुए थे पहले से ही। आप लोग अगर वर्किंग वुमेंस हैं या आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे किसी भी प्लेटफॉर्म ब्लिंकिट वगैरह से मंगवा सकते हैं। आप आप video देखिए आगे। तो यहाँ पे मैं ग्रेट किया हुआ गाजर को डाल रही हूँ, सौटे कर रही हूँ घी में। घी डाला था मैंने दो चम्मच, उसके बाद इसमें गाजर डाल दिया है जो डाल रही हूँ मैं अभी। उसके बाद से हमने रख दिया कुछ देर के लिए दूध डाल के। दूध मैंने इसमें आधा पैकेट डाला है और ये अमूल खोया है, आप चाहें तो बर्फ़ी डाल सकते हैं। और फिर खोया को ग्रेट करने के बाद मैंने उसे रख दिया था। उसके बाद घी से मैंने इसे थोड़ा और पकाया कुछ देर के लिए। जितना ज़्यादा आप गाजर को पकाओगे उतना ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। ऐसा पुराने ज़माने में मेरी नानी बोलती थी और बाकी लोग भी बोलते हैं, ठीक है। और फिर इसमें आप इलायची पाउडर आपके अकॉर्डिंग आप जो जो डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। उसके बाद मैं यहाँ पे खोया से इसे डाल रही हूँ। खोया डाला मैंने यहाँ पे क्योंकि मेरे पास खोया था, बर्फ़ी नहीं थी। तो खोया को मैंने अच्छे ढंग से इसे मैश किया है। मैं मैशर से मैश नहीं कर रही हूँ क्योंकि गाजर का टेस्ट जो है वो ख़राब हो जाएगा, इसलिए मैं इसको नॉर्मल अपने इसी से कड़छी से ही मैश कर रही हूँ। और उसके बाद फिर इस जो ये खोया है इसे बहुत अच्छे ढंग से ग्राइंड करना है क्योंकि खोया डालने के बाद गाजर पानी बहुत ज़्यादा छोड़ता है। तो आप ध्यान रखना कि खोया आप लास्ट प्रोसीजर जब आपका एंड होने वाला हो तभी आप खोया डालो। कुछ लोग पहले डाल देते हैं, प्रेफर करते हैं, आपको जिस अकॉर्डिंग सही लगे आप उस अकॉर्डिंग कर सकते हैं। बट मेरा ये वाला फंडा था कि मुझे ज़्यादा गीला नहीं चाहिए, मुझे कंसिस्टेंसी ऐसी ही चाहिए थी। तो ये बन चुका है। इसके बाद आप घी चाहे तो डाल सकते हैं, if you are diet conscious तो आप मत डालो। तो इसमें ये छोटा वाला जो घी का पैक आपको दिख रहा है ये मेरा पूरा ख़त्म हो गया है इस गाजर के हलवे में, मतलब हाफ से ज़्यादा था ये, ये ख़त्म हो चुका है। एंड then इसके बाद मैंने इसको पिस्ता और काजू और जो भी मेरे पास ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल थे उसे उससे मैंने सर्विंग्स की उसमें। और ये मैं बहुत पहले कश्मीर से लेके आई थी आ, किसी चीज़ में डालने के लिए, तो मैंने आज डाला। एंड then मैं अपने हस्बैंड के पास गई, जस्ट because of him मैंने ये बनाया था, because उसको बहुत पसंद है मेरे हाथ का Gajar ka Halwa और ये उसे बहुत अच्छा लगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। टाटा।